Karnataka के चुनाव के नतीजे जैसे ही सामने आए, बीजेपी की पूरी सेना नरेंद्र मोदी इस ब्रांड को बचाने में लग गई है। सबका कहना है कि जो सीटें आई हैं, जो साठ, बासठ, चौंसठ जो भी सीटें आई हैं, वो मोदी जी की वजह से है। इसका मतलब ये मान रहे हैं कि Karnataka में स्टेट गवर्नमेंट में कुछ भी काम नहीं किया, उनको शायद दस सीटें भी नहीं आती, यदि सीटें आई हैं तो मोदी जी की वजह से आई है। बेंगलोर में जो सीटें बीजेपी को मिली है उसका ब्रांड वो कहते हैं कि मोदी जी की वजह से आई है, लेकिन मोदी जी का बेंगलोर में इम्पैक्ट इतना रहा कि उस शहर में, Karnataka में सबसे कम मतदान हुआ, मात्र पचपन प्रतिशत। जब कम मतदान होता है तो बाय एंड लार्ज बीजेपी का मतदाता निकलता है, ये हमने देखा है और वही हुआ। इसके बावजूद Congress और बीजेपी बराबरी पे छूटते हैं। लेकिन लिंगायत समाज, जिसके मठों पे मोदी जी गए, मोदी जी ने लिंगायत के येदियुरप्पा को साथ में रखा, उनका बर्थडे टॉर्च जला जला के मोबाइल का सेलिब्रेट किया, उस लिंगायत समाज ने बीजेपी को झटक दिया। वहाँ Congress लिंगायत सीटों पे भारी बहुमत पे आगे है। वही वोकालिका का हुआ। बजरंग दल और मुस्लिम तुष्टिकरण का आरोप लगाते हैं, लेकिन Congress ने सिर्फ ओल्ड मैसूर जहाँ मुस्लिम ज़्यादा है वही नहीं लिया, उन्होंने जेडीएस का शेयर ही नहीं लिया। लेकिन कल्याण Karnataka जो आंध्र तेलुगु स्पीकिंग Karnataka है, या नीचे की तरफ तमिलनाडु Karnataka जहाँ तेलुगु तमिल स्पीकिंग Karnataka है, मुंबई Karnataka, सभी left right centre north east west old Mysore greater Bangalore, सब जगह Congress ने बीजेपी पे बढ़त ली। शेड्यूल ट्राइब में सीटें थी, वहाँ Congress ने क्लीन स्वीप किया, बीजेपी के लिए कुछ नहीं छोड़ा। शेड्यूल कास्ट में भी जो सीटें थी वहाँ Congress ने बहुत अच्छा प्रदर्शन किया बीजेपी के मुकाबले। हाँ, कोस्टल Karnataka में थोड़ा बहुत बीजेपी ने अपनी इज्जत रखी, वहाँ Congress और बीजेपी में दस सीटों का फर्क है। लेकिन बेलगांव जो एक ज़माने में गढ़ हुआ करता था, वहाँ Congress और बीजेपी बराबर छूटे। ये Congress का गेंद था। Congress ने बीजेपी से पैंतीस सीटें छीनी है और जनता दल एस से पंद्रह सीटें। लेकिन अब बहुत ही दयनीय स्थिति हो गई है बीजेपी की कि वो अपने ब्रांड को बचाने के लिए कहते हैं कि ये सरकार के विरोध में मत नहीं था क्योंकि वोट परसेंटेज हमारा पैंतीस प्रतिशत है। लेकिन वो ये बताना भूल जाते हैं, ये समझ समझ नहीं पा रहे हैं कि जिस सरकार के बारह मंत्री चुनाव हार जाए वो सरकार के विरोध में मत कैसा नहीं हो सकता। वोट परसेंटेज कैसा बढ़ता है? बीजेपी के दो सीटों पे चालीस चालीस हजार से यदि उम्मीदवार जीतते हैं तो अस्सी हजार की बढ़त दो सीटों पे आती है, और Congress दस सीटें दो दो हजार से जीतती है तो उनको बीस हजार की बढ़त आती है। अस्सी हजार और बीस हजार में परसेंटेज अस्सी हजार का एकदम ज़्यादा बढ़ जाता है।
इसलिए जब पूर्ण रूप से एक एक नतीजा इलेक्शन कमीशन के साइट पे आएगा तब हमें पता पड़ेगा कि बीजेपी ने जो सीटें जीती हैं वो ज़्यादा अंतर से जीती है, इसलिए उनका वोट परसेंटेज 35 रहा। लेकिन Congress का वोट परसेंटेज भलाई उन्होंने जेडीएस से लिया, वो 40-45 क्रॉस कर गया। ये Congress के लिए अभूतपूर्व सफलता है। Congress बार बार कहती है कि ये जीत जनता की जीत है, ये भ्रष्टाचार के खिलाफ की जीत है, ये हिंदुत्व का कार्ड नहीं चलने की जीत है। मुझे लगता है कि राहुल गांधी की पदयात्रा, जिन्होंने Karnataka में बहुत समय दिया, उसके बाद प्रियंका गांधी, राहुल गांधी, सोनिया गांधी का बीमार अवस्था में वहाँ भी जाना, क्योंकि ये लोग भले ही परिवारवाद का आप टैग कुछ भी लगाए, लेकिन Congress में इनका वजूद है। Congress Karnataka पहली बार एक होकर लड़ी, डी के शिवकुमार हो, सिद्धरामैया हो, खड़गे साहब हो। और सबसे महत्वपूर्ण बात, Congress ने जो जनरल सेक्रेटरी इंचार्ज थे ऊपर से भेजे हुए, उनको पूर्ण रूप से पूरे प्रक्रिया से बाहर रखा। इसलिए वहाँ पैसे का लेन देन नहीं हुआ, टिकट बिके नहीं और लिस्ट पहले दे दी ताकि आपको बहुत ज़्यादा कैंपेन का समय मिले। बीजेपी की लिस्ट फाइनल होने में ही बहुत तकलीफ हुई। बीजेपी का इतना विद्रोह हो गया कि नरेंद्र मोदी की जो पकड़ पार्टी पे थी, कि उनकी आग के इशारे से पार्टी चलती थी, वो हिमाचल में हमने देखा कि विद्रोही लोगों ने हिमाचल में डूबी नैया डुबाई बीजेपी की, वही नैया Karnataka में भी डुबाई। मतलब अब वो डर अमित शाह और नरेंद्र मोदी का वो भी नहीं रहा, वो भी पार्टी पे पकड़ कमज़ोर हो गई। कुल मिला के नरेंद्र मोदी जी ने यह चुनाव अपने चेहरे पे लड़ा था, जो बार बार ये कहते थे कि मुझे गाली दी गई, मुझे अस्सी गाली दी गई, मैं आपका हूँ, मेरे गाली का जवाब आप देंगे, बजरंग बली को लॉकअप में बंद करने जा रहे हैं, Karnataka को अलग देश बनने जा रहे हैं। ये जो नरेशन उन्होंने बनाया, वो नरेशन गुजरात में चल सकता है, यहाँ नहीं चला। गुजरात में अपने भूमिपुत्र को किसी ने गाली बकी तो लोग गुजराती अस्मिता के चलते पीछे खड़े हो जाते हैं। Karnataka में Karnataka की अस्मिता थी, उन्हें लग रहा था कि ये बाहर के गुजराती हमें ख़त्म कर देंगे। नंदिनी ब्रांड का इशू Congress ने बहुत ही बेहतरीन तरीके से उठाया और कुल मिला के जो नतीजे सामने आए वो मुझे लगता है नरेंद्र मोदी इस ब्रांड के लिए ये सबसे बड़ा डेंट है। गुजरात का चुनाव छोड़ा तो हिमाचल प्रदेश, दिल्ली नगर निगम जो बहुत बड़ा चुनाव माना जाता है दिल्ली में, पंद्रह साल से सत्ता थी बीजेपी की, आम आदमी पार्टी स्टेट में होने के बाद भी उसको हारना, उसके बाद नॉर्थ ईस्ट के तो बहुत छोटे छोटे राज्य हैं, वो तो हमेशा सेंटर के साथ रहते हैं, लेकिन उसके बाद Karnataka हारना ये बहुत बड़ा डेंट होगा। बीजेपी को फिर से अपनी रणनीति तय करनी होगी। मात्र नरेंद्र मोदी के चेहरे पे बीजेपी जीतते हैं, ये मिथ साबित हुआ, ये ढकोसला है, ये साबित हुआ। कम से कम Karnataka के नतीजे तो ये बताते हैं।